फ्रेंड्स, आज हम ग्रुप फोर्थ 2012 के पेपर से और मज़ीद क्वेश्चंस को देखेंगे। ये वीडियोस तमाम कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप ज़रूर इस वीडियो को कंप्लीट देखें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारी हिम्मत अफजाई हो। मैंने सवालात आपके लिए उर्दू और इंग्लिश दोनों में भी यहाँ पर हम पेश कर रहे हैं। आप ज़रूर इस वीडियो से मुस्तफ़ीद हों और मज़ीद इस तरह के सवालात भी पिछले वीडियोस में पेश किए गए हैं। उन वीडियोस का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। आप Part 1, 2, 3, 4 को भी देख सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का पहला सवाल जो 2012 के पेपर में दिया गया था ग्रुप 4 के, इस तरह है कि हिंदुस्तान के पहले चीफ इलेक्शन कमिश्नर कौन थे? The first chief election commissioner of India was, तो उसके चार ऑप्शन दिए गए थे यहाँ पर, T Swaminathan, K V K Sundaram, S P Verma या डी सुकुमार सेन। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन 4 डी, यानी यहाँ पर ऑप्शन 4 करेक्ट है, डी सुकुमार सेन यहाँ पर ये हिंदुस्तान के पहले चीफ इलेक्शन कमिश्नर थे। चलिए नेक्स्ट 44 क्वेश्चन को देखेंगे। हिंदुस्तान के फाइनेंस कमीशन के पहले चेयरमैन कौन थे? The first chairman of finance commission of India was, देखिए यहाँ पर भी 4 ऑप्शन दिए गए थे, तो इसका सही आंसर है ऑप्शन 3 के सी नियोगी, यानी थर्ड ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट है। के सी नियोगी जो है वो हिंदुस्तान के फाइनेंस कमीशन के पहले चेयरमैन थे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 45 देखेंगे हम यहाँ पर, हिंदुस्तान के पहले कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल कौन थे? The first controller and auditor general of India. सही आंसर है ऑप्शन 4 वी नरहरि राव, यानी यहाँ पर ये फोर्थ ऑप्शन करेक्ट है, V Narahari Rao controller and auditor general थे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 46 है, आलमी आफात वर्ल्ड डिजास्टर्स में ज़लज़लों और सुनामी का हिस्सा कितने फीसद है? In world disaster what percent is accounted for earthquakes and tsunami. तो इसका सही ऑप्शन है, देखिए यहाँ पर 5%, 6%, 7% और 8%। तो सही आंसर है इसका 8% है। अर्थक्वेक और सुनामी के तहत वर्ल्ड डिजास्टर में 8% है यहाँ पर, यानी फोर्थ ऑप्शन करेक्ट है। अब हम क्वेश्चन नंबर 47 को देखेंगे। किसी फर्द को गवर्नर की हैसियत से कितनी मर्तबा नामजद किया जा सकता है?
A person may be appointed as a governor for one term only, two term only, three terms only, any number of terms. तो बताइए इसका सही आंसर। करेक्ट आंसर है कितनी मर्तबा भी नामजद किया जा सकता है, एनी नंबर ऑफ टाइम्स, यानी यहाँ पर फोर्थ ऑप्शन करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लफ्ज मानसून किस जुबान से अख्ज़ किया गया है? The word monsoon is derived from Greek, Arabic, Latin, Sanskrit. यूनानी, अरबी, लातिनी या संस्कृत। तो द वर्ड मानसून जो है वो अरबिक वर्ड है, यानी यहाँ पर ये सेकेंड ऑप्शन करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 49, हिंदुस्तान में आफात से राहतकारी का कानून कब बना? हिंदुस्तान में आफात से राहतकारी का कानून कब बना? Disaster management act was made in India. तो इसका सही आंसर है आंसर 2005, यानी सेकेंड ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट है। 2005 मैनेजमेंट एक्ट बना 2005 में। क्वेश्चन नंबर 50 है, वायरस के अमराज में शामिल हैं। वायरस डिसीज इंक्लूड, यानी कौन सी बीमारी वायरस के जरिए होती है? यहाँ पर है स्मॉल पॉक्स यानी चेचक, डेंगू, एड्स या तमाम, ऑल द अबोव। देखिए यहाँ पर जो चेचक है ये भी वायरस के ज़रिए होती है, डेंगू भी वायरस के ज़रिए ही होती है और एड्स भी वायरस के ज़रिए ही। तो यहाँ पर ऑल द एबो करेक्ट है, यानी फोर्थ ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट है। चलिए नेक्स्ट देखेंगे अब हम 51, इंसानी जिस्म में सबसे बड़ा अज़ू कौन सा है? Largest organ in human body is दिमाग, दिल, जिल्द, फिक्री आसाब, ब्रेन, हार्ट, स्किन और स्पाइनल नर्व्स। तो इसका सही आंसर है स्किन जो है इंसानी जिस्म का सबसे बड़ा अज़ू है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 52, पेट्रोल कार का मौजिद कौन था? Inventor of petrol car is. इसके लिए यहाँ पर चार ऑप्शन है, कार्ल बेंज, फ्रैंकलिन, हैरिसन, करेरियर। तो इसका सही आंसर है inventor of petrol car is Carl Benz, यानी फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 53 है, हिंदुस्तान में आफात की जद में रहने वाली रियासतों और मरकजी ज़ेर इंतज़ामी इलाकों की तादाद। The number of states and union territories in India which are prone to disaster is. तो डियर स्टूडेंट्स, आप इस क्वेश्चन का आंसर हमें ज़रूर कमेंट कर कर बताएं। 23, 24, 26 और 27।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 54 और ये हमारी क्लास का लास्ट क्वेश्चन है। हिंदुस्तान की साहिली पट्टी का कितना हिस्सा तूफानों, आंधियों और सुनामियों की जद में होता है? How much of India's coast line is vulnerable for cyclones, storms and tsunamis? तो इसका सही आंसर है फर्स्ट ऑप्शन पाँच हजार सात पाँच हजार सात सौ किलोमीटर, 5700 किलोमीटर, यानी फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट है। जुमला हिंदुस्तान का जो साहिली इलाका है वो है 7516 किलोमीटर, यानी 7516 किलोमीटर, जिसमें 5700 किलोमीटर जो है वो तूफानों, आंधियों और सुनामियों की जद में रहता है। तो डियर स्टूडेंट्स, यहाँ पर आज की क्लास का इख्तिताम होता है। आप ज़रूर हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें ताकि इस तरह के वीडियोस भी आपको आगे मिलते रहें। Thank you.